जम्मू कश्मीर के नौशेरा में सुरक्षा बलों के हाथ लगी बड़ी सफलता, 2 आतंकी ढेर किए गए। आतंकियों के पास से भारी मात्रा में हथियार भी बरामद।
आतंकियों के पास से AK-47 समेत कई तरह के हथियार बरामद किए गए। इलाके में सेना का सर्च ऑपरेशन जारी।
सूरत के सैयदपुरा इलाके में गणेश पंडाल पर पथराव मामले में पुलिस ने कई लोगों को गिरफ्तार किया। घटना वाले इलाके में भारी पुलिस बल की तैनाती।
पथराव की घटना पर पुलिस कमिश्नर अनुपम सिंह का बयान, कहा कुछ बच्चों ने गणेश पंडाल पर पथराव किया, जिसके बाद झड़प हुई। मामले की जांच जारी है।
बच्चों ने जो है पत्थर मारा, उसके बाद तुरंत जो बंदोबस्त में पुलिस थी उन बच्चों को जो है वहां से ले लिया जो है।
गुजरात के गृह मंत्री हर्ष सांघवी ने घटनास्थल का दौरा किया और कहा कि दोषियों के खिलाफ होगी सख्त कार्रवाई।
सूरत पथराव कांड में आरोपियों की गिरफ्तारी पर गृहमंत्री हर्ष सिंघवी का ट्वीट, लिखा वादे अनुसार सूरत आने वाले पहले सभी लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा।
उत्तर प्रदेश के कानपुर में ट्रेन हादसे की साजिश आई सामने। बीच ट्रैक पर रखे सिलेंडर से टकराई कालिंदी एक्सप्रेस, तेज आवाज सुन लगाई इमरजेंसी ब्रेक।
ड्राइवर को जो है वो ट्रैक पे एक सिलेंडर दिखा और उसने इमरजेंसी ब्रेक लगाया, उससे संभवतः टकरा करके सिलेंडर जो है वो साइड में गिर गया और इसके बाद जो है वो ट्रेन काफ़ी देर तक रुकी रही।
यूपी के कानपुर में ट्रेन के सिलेंडर से टकराने के मामले में केस दर्ज। कालिंदी एक्सप्रेस को पलटाने की साजिश की गई थी।
कानपुर में जांच के लिए घटना स्थल पर एटीएस समेत कई एजेंसियां मौजूद। ट्रेन हादसे को लेकर खंगाले जा रहे हैं सीसीटीवी।
उत्तर प्रदेश के बहराइच में तेंदुए ने गाय के बच्चे को बनाया निशाना। तेंदुए ने गौशाला में हमला किया। तेंदुए की तलाश में जुटा वन विभाग।
सीतापुर में बाघ की दहाड़ से ग्रामीणों में दहशत। वन विभाग की टीम ने भी सुनी बाघ की दहाड़। वन विभाग ने ड्रोन कैमरे से शुरू की निगरानी।
यूपी के संभल में सियार ने मचाया आतंक। महिला समेत 4 लोगों पर सियार ने हमला किया।
झांसी में सियारों का आतंक सामने आया है। महिला समेत 3 ग्रामीणों पर किया गया हमला। वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची। लखीमपुर खीरी के में बाघ के बाद अब भेड़ियों का आतंक सामने आया है। भेड़िए ने यहां पर लगातार देखिए दहशत फैलाई हुई और कई जानवरों और ग्रामीणों पर हमला किया। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में आदमखोरों का आतंक देखने को मिल रहा है। सीतापुर में भेड़ियों के झुंड ने युवक पर हमला किया। बहराइच में भेड़ियों को पकड़ने के लिए वन विभाग तैयार है।
उत्तर प्रदेश के संभल में सियार का आतंक, हमले में 4 लोग घायल, गांव वालों में दहशत का माहौल।
जीएसटी काउंसिल की आज होगी बैठक, इंश्योरेंस प्रीमियर पर लगने वाले जीएसटी समेत कई मुद्दों पर होगी चर्चा।
दिल्ली सरकार के मंत्री आतिशी ने जीएसटी काउंसिल की बैठक से पहले केंद्र सरकार पर लगाया आरोप, कहा पीएम मोदी की सरकार खर्च कम कर रही है।
शिमला में मस्जिद विवाद पर बोले असम के सीएम हेमंता शर्मा और कहा कि अगर ऐतिहासिक ईदगाह के पास पूजा शुरू हो जाए तो ये समाज के संतुलन के लिए ठीक नहीं है, अधिकारियों को करना चाहिए विचार।
मुंबई के लालबागचा में भक्तों ने की बप्पा की पूजा, लिया भगवान गणपति का आशीर्वाद और भक्तों में दिखा उत्साह का माहौल।
राम मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष नृत्य गोपाल दास की बिगड़ी तबीयत, लखनऊ के मेदांता में कराया गया भर्ती।
यूपी के सीतापुर में अवैध धर्मांतरण का पर्दाफाश, बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने पुलिस में दर्ज करवाई शिकायत।
उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में हिंदुवादी संगठनों ने किया हंगामा, मौके पर पहुंची पुलिस, मामले को शांत करवाया गया, मामले की जांच कर रही है पुलिस।
यूपी के फिरोजाबाद में स्वास्थ्य विभाग की खुली पोल, सरकारी ट्रामा सेंटर में बिना स्ट्रेचर तीमारदार को ले जाते हुए मरीज परेशान हुए, वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल।
राजस्थान के धौलपुर में मूसलाधार बारिश ने बढ़ाई लोगों की मुसीबत, घरों में पानी घुसने से लोगों ने अब किया है पलायन, फसलें भी बर्बाद हुई।
उत्तर प्रदेश के गोंडा में घाघरा नदी में समा गया मकान, नदी की तेज कटान के कारण घर नदी में डूबा।
बिहार के पटना में बदमाशों का आतंक जारी है, अपराधियों ने गोली मारकर बीजेपी नेता की हत्या कर दी, मामले की जांच पुलिस कर रही है।
लूटपाट का विरोध करने पर अपराधियों ने बीजेपी नेता पर फायरिंग की, अपने परिजन को छोड़ने जा रहे थे बीजेपी नेता।
उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में पुलिस ने 164 अपराधियों को धर दबोचा, डीआईजी के नेतृत्व में चलाया गया गिरफ्तारी अभियान।
यूपी के फिरोजाबाद में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़, पुलिस ने 3 शातिर बदमाशों का धर दबोचा और यहां पर बदमाश जो है बुरी तरह से घायल भी हुआ।
बिहार के गरखा में फर्जी डॉक्टर गिरफ्तार, लापरवाही की वजह से हुई एक युवक की मौत, पुलिस ने फर्जी डॉक्टर को गिरफ्तार किया।
यूपी के सीतापुर में भेड़िया और बाघ से दहशत, आदमखोर को पकड़ने के लिए वन विभाग ने लगाए कैमरे, धारदार हथियार के साथ लोग गश्त कर रहे हैं।
उत्तर प्रदेश के बागपत में पति को पीटने आए पड़ोसियों से भिड़ गई महिला, मारपीट में एक की मौत, एक घायल, पुलिस ने पति पत्नी को गिरफ्तार किया।
यूपी के शाहजहांपुर में दबंगों ने वकील और परिजनों के घर में घुसकर मारपीट की, पुलिस ने मामला दर्ज कर इस पूरे मामले की जांच की शुरू।
इधर उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में मामूली विवाद में दबंगों ने लोहे की रॉड से अधेड़ की पिटाई कर दी, पिटाई की वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई।
मुरादाबाद में पुलिस ने अवैध गांजा तस्करों को पकड़ा, एक महिला समेत 4 लोगों को 40 किलो गांजे के साथ पकड़ा।
उत्तर प्रदेश के झांसी में कबड्डी खेलने के दौरान दोनों टीमों में विवाद हुआ। मारपीट के दौरान एक युवक गंभीर रूप से जख्मी हुआ, अस्पताल में भर्ती कराया गया।
झांसी में नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म, घर में घुसकर युवक ने किया दुष्कर्म, मामला दर्ज कर आरोपी की तफ्तीश में जुटी पुलिस।
जौनपुर में बीजेपी नेता की सुरक्षा में तैनात सिपाही रत्नेश प्रजापति की संदिग्ध मौत हो गई। पत्नी ने हत्या का आरोप लगाया है।
यूपी के मऊ में पुलिस ने फरार चल रहे 136 अपराधियों को गिरफ्तार किया। 71 वारंटी और 65 वांटेड अपराधियों को भी गिरफ्तार किया।
एटा में संदिग्ध हालात में पेड़ पर लटका मिला अधेड़ का शव। पुलिस ने शव कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा।
मध्य प्रदेश के गुना में पिता पुत्र की हत्या के बाद परिजनों ने जमकर हंगामा किया। पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी है और हत्या की गुत्थी सुलझाने की कोशिश कर रही है।
उत्तर प्रदेश के एटा में कपड़े की दुकान से मोबाइल चोरी करते हुए चोर सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया। पुलिस ने अज्ञात चोरों के खिलाफ मामला दर्ज किया।
यूपी के शामली में पुलिस ने हिस्ट्री शीटर गुड्डन हत्याकांड का खुलासा किया। दो बेटों ने 10 लाख की सुपारी देकर कराई थी पिता की हत्या।
लखीमपुर खीरी में पुलिस ने छिनैती और लूट की घटनाओं में शामिल 4 अपराधियों को गिरफ्तार किया है। मोबाइल, बाइक और नकदी बरामद।
यूपी के बुलंदशहर में हनी ट्रैप केस में फंसे दारोगा पप्पू सिंह को निलंबित किया गया। जांच के दौरान दारोगा पप्पू सिंह के खिलाफ आरोप सही पाए गए।
उत्तर प्रदेश के सीतापुर में पुलिस ने 4 चोरों को गिरफ्तार किया है। सोने चांदी के जेवर और नकदी बरामद।
सीतापुर में नवविवाहिता ने फांसी लगाकर सुसाइड किया। परिजनों ने दहेज प्रताड़ना का आरोप भी लगाया।
उत्तर प्रदेश के बदायूं में युवती की संदिग्ध हालत में मौत हुई है। पुलिस ने शव कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है।
अलीगढ़ में घर में नग्न हालत में मिला शव, मचा हड़कंप। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा और इस पूरे मामले की जांच तेज की।
उत्तर प्रदेश के झांसी में शिक्षक ने स्कूल में खुदकुशी कर ली। फांसी के फंदे से लटककर आत्महत्या कर ली।
यूपी के फिरोजाबाद में तेज रफ्तार कार ने सड़क किनारे खड़े ठेले और बाइक में टक्कर मार दी। सड़क हादसे में एक की मौत, कई लोग घायल हो गए।
उत्तर प्रदेश के जौनपुर में सिलेंडर लीक होने से बाजार में आग लग गई। घटना से इलाके में हड़कंप मच गया। फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू पाया।
बेंगलुरु में मंगलौर में महिला के ऊपर गिरा ऑटो और मां को बचाने के लिए बेटी ने उठाया ऑटो। लोग कर रहे बेटी की जमकर तारीफ।
मध्य प्रदेश के नर्मदा नदी में 2 महिलाएं डूबी। एनडीआरएफ की मदद से पुलिस ने शुरू किया सर्चिंग अभियान।
उत्तर प्रदेश के गोंडा में तालाब में दो दलित नाबालिग बच्चियों के शव मिले। हड़कंप मचा। बच्चियों के साथ हादसा हुआ या फिर हत्या की गई, इस पूरे मामले को लेकर पुलिस कर रही है जांच।
उत्तराखंड के हल्द्वानी में मूसलाधार बारिश से मची तबाही। काठगोदाम में पास में जो कार है वो बह गई।
यूपी के सीतापुर में तेज रफ्तार डंपर ने साइकिल सवार को मारी टक्कर। हादसे में दोनों साइकिल सवारों की जान चली गई।
उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में बारिश के दौरान गिरा कच्चा मकान, मलबे में दबने से 8 साल के मासूम की मौत।
मध्य प्रदेश के दमोह में तालाब में डूबने से 3 मासूम बच्चियों की जान चली गई। तालाब में नहाने गई थी ये बच्चियां।
जेल में बंद पाकिस्तान के पूर्व पीएम इमरान खान के हजारों समर्थकों ने इस्लामाबाद में रैली की रिहाई की मांग को लेकर प्रदर्शन किया गया।
लॉस एंजल्स के जंगल में लगी भयंकर आग। आग की वजह से हजारों घरों, इमारतों को निशाना और खतरा भी है। आग बुझाने के लिए घायल हुए 3 दमकल कर्मी।
इजरायल के तेल अवीव में बंधकों को छुड़ाने के लिए सड़कों पर लोगों का प्रदर्शन देखने को मिला। नेतन्याहू सरकार के खिलाफ सड़कों पर उतरे सैकड़ों लोग।
नाइजीरिया में गाड़ी से टकराने के बाद तेल टैंकर में लगी भयंकर आग। हादसे में 48 लोगों की जान चली गई, कई लोग घायल बताए जा रहे हैं।
फ्रो आइलैंड्स में की गई 130 डॉल्फिन की हत्या। आपको बता दें कि सदियों पुरानी प्रथा के चलते स्थानीय लोगों ने बेरहमी से की हत्या।
ताश के पत्ते की तरह गिरी इमारत तूफान में क्षतिग्रस्त होने के बाद टावर को ध्वस्त किया गया है। तस्वीर आप देखिए।
मोरक्को में मूसलाधार बारिश के बाद उफान पर नदियां, कई इलाकों में बाढ़ के हालात।
कैलिफोर्निया के आइलैंड इलाके में झाड़ियों में लगी आग। आग बुझाने की कोशिशें लगातार जारी है।
अमेरिका केंटुकी में शूटर की तलाश में जुटी पुलिस, हाईवे पर 9 वाहनों पर गोलीबारी कर 5 लोगों को घायल किया था।
पुर्तगाल में जेल से 5 शातिर अपराधी फरार, पुलिस अपराधियों की तलाश में जुटे।
बोलिविया के जंगलों में लगी आग भयंकर हो गई, इमरजेंसी की घोषणा कर दी गई। आग ने 4 मिलियन हेक्टेयर मैदानों को निगला है।
मिस्र की राजधानी काहिरा में हुई इमरजेंसी मीटिंग और इस बैठक में गाजा इजराइल युद्ध पर भी चर्चा की गई।
इजराइल ने गाजा में शरणार्थी शिविर पर हमला किया। इजरायली हमले में 2 मासूम बच्चियों की मौत हो गई।
लॉस एंजल्स के जंगलों में लगी भयंकर आग, खतरे को देखते हुए हजारों घरों को कराया गया खाली।
वियतनाम में यागी तूफान ने 21 लोगों की जान ले ली। तूफान के कारण लैंडस्लाइड का खतरा बढ़ा है। पहाड़ी इलाकों में कई घरों को नुकसान पहुंचा है।
वियतनाम में सुपर टाइफून यागी ने एक नाव को पलट दिया। पर्यटकों की नाव पलटने से 8 लोगों की मौत, करीब 187 लोग घायल हो गए।
चीन के उपराष्ट्रपति हान जेंग ने रूस के बाद मंगोलिया का दौरा किया है। हान ने प्रधानमंत्री के साथ बैठक की और साथ ही साथ राष्ट्रपति उखाना सहित नेताओं से मुलाकात की।
महारानी एलिजाबेथ की दूसरी पुण्यतिथि पर प्रार्थना सभा का आयोजन किया गया। किंग चार्ल्स पत्नी कैमिला के साथ भी वो शामिल हुए।
पापुआ न्यू गिनी के दौरे पर पोप फ्रांसिस, आपको बता दें कि कैथोलिक चर्च में प्रार्थना सभा का आयोजन किया गया।
WHO प्रमुख टेड्रोस अदनोम पूर्वी अफ्रीकी देश सूडान पहुंचे और विश्व स्वास्थ्य संगठन के अध्यक्ष ने कहा, संकट का पैमाना चौंकाने वाला है। सूडान में संकट पर जताया अफसोस।
इजरायल ने गाजा के खान यूनिस पर किया हमला। ड्रोन हमले में हमास का रॉकेट कमांडर मारा गया।
केन्या के स्कूल हॉस्टल में लगी आग और बच्चों की मौत का आंकड़ा बढ़ा। आग में जलने से 21 बच्चों की जान चली गई।
इजरायल ने जॉर्डन बॉर्डर पर हुई गोलीबारी की निंदा की है। वेस्ट बैंक और जॉर्डन बॉर्डर पर हुई गोलीबारी में 3 लोगों की मौत हुई।
वेस्ट बैंक और जॉर्डन के बीच क्रॉसिंग पर गोलीबारी में 3 लोगों की मौत के बाद मौके पर इजरायली पुलिस पहुंची और मारे गए सभी 3 नागरिक इजरायली थे।
वेस्ट बैंक में गांव में लौटे फिलिस्तीनी नागरिक। इजरायली हमले में के बाद से पूरा गांव खाली हो गया था।
लेबनान ने किया इजराइल पर भीषण हमला, एक साथ 30 रॉकेट से हमला किया।
यमन के हूती विद्रोहियों ने अमेरिकी MU-9 drone को मार गिराया है। अमेरिका ने हूती इलाकों में की थी फायरिंग।
वियतनाम में आगे तूफान ने ली 4 लोगों की जान। सुपर टाइफून यागी में करीब 78 लोग घायल हो गए।
सुपर टाइफून यागी ने दक्षिणी चीन में बरपाया कहर। 4 लोगों की मौत हो गई, करीब 95 लोग घायल हो गए।